ओकी क्या आप अपने iPhone में अन्स्टॉल की हुई application को App Store से Remove करना चाहते हैं कि आप जाना चाहते हैं जो application आपने अन्स्टॉल कर दी हैं डिलीट कर दी हैं उसे App Store से कैसे हट आएं तो यह वीडियो आपके लिए हैं तो सबसे पहले आप अपने app store में आ जाए इसके बाद यहाँ पर आपको profile के option पर click करना है अब आपको यहाँ पर purchased का option दिखाई देगा इसे open कर ले अब यहाँ पर example के लिए मैं इस application को यहाँ से remove करना चाहता हूँ हटाना चाहता हूँ तो आपको इस तरीके से swipe करना है left की तरफ तो यहाँ पर hide का option आ जाएगा इस पर click कर दें तो यहाँ से guide हो जाएगी ठीक है और मान लीजे इस application को मैं अगर hide करना चाहता हूँ जियो cinema को remove करना चाहता हूँ देखिए already मेरे phone में installed है ठीक है तो यहाँ से मैं इसे remove swipe करता हूँ और height पर click करता हूँ तो यह यहाँ से तो गायब हो गई है बट देखिए अभी भी यह मेरे phone में मौजूद है आप देख सकते हैं तो आपको यह ध्यान रखना है कि आप यहाँ से भी इसे delete कर दें ठीक है यहाँ से भी इसे remove कर कर दें delete कर दें उमीद करता हूँ आप समझ गया होंगे वीडियो पसंद आई हो और एक्सवर को सब्सक्राइब जरूर कर दें